जिस हिसाब से बिहारी वर्ड यूज़ किया जाता है, बिहारी मतलब लेबर, बिहारी मतलब रिक्शा चलाने वाला, बिहारी मतलब बोझ उठाने वाला, अनपढ़, गंवार, गरीब, जिसको तहजीब नहीं है, तमीज़ नहीं है, तो गाली भी दी जाती है उसी हिसाब से और काम भी कराया जाता है उसी हिसाब से। और एक टर्निंग पॉइंट था मेरे लाइफ में जब मैंने एक्चुअली समझा कि बिहारी वर्ड एक तरह से बोझ है। I was छब्बीस सत्ताईस साल के होंगे, एडवर्टाइजिंग में काम करते थे दिल्ली गुड़गांव में ही, और हमारे एक बहुत सीनियर सर थे uh, जो लखनऊ से थे। चार साल से हम लोग उन्हें जानते थे, लखनऊ से चीज़ें लाते थे हमारे लिए, लखनऊ की बातें बताते थे। एक दिन अचानक से उनके फादर की डेथ की खबर आई जो उनके बॉस को आई, और उन्हें वापस बुलाया गया उनकी होम टाउन। और होम टाउन कौन सा था? पटना। उस दिन हमें पता चला कि वो लखनऊ से नहीं थे, वो पटना से थे, वो बिहारी थे, और वो चार पिछले चार साल से इस बात को सबसे छुपाते आए थे। एक इतने बड़े सीनियर पोजीशन में होके इतना अच्छा अपने करियर में करते हुए, वेरी वेल एजुकेटेड पर्सन, अगर वो इस बात को छुपाना चाहते हैं कि वो बिहार से हैं, तो ज़रूर द वर्ड बिहारी में कोई प्रॉब्लम है। और उस दिन मुझे एक्चुअली रियलाइज हुआ कि बिहारी होना बहुत लोगों के लिए एक बोझ है, एक बर्डन है। नमस्ते, मेरा नाम Sumati Jalan है और मैं बिहार से हूँ। और uh, मेरी फैमिली बिहार में आई थिंक दिस इज़ आठ जनरेशन से हम लोग बिहार में हैं। uh, बहुत जानी मानी फैमिली है। जलान कलेक्शन के नाम से हमें जाना जाता है, म्यूजियम के नाम से हमें जाना जाता है। मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर एंटीक और आर्ट कलेक्टर हैं, थे, और uh, उन्होंने एक ऐसा कलेक्शन बनाया पूरी दुनिया घूम के जिसे देखने दुनिया भर से लोग आज तक हमारे घर आते हैं। अभी पंद्रह मिनट तक आप एक ऐसी लड़की की कहानी सुनेंगे जो 40 साल देश विदेश घूम के वापस अपने घर आई है, बिहार आई है और एक छोटा सा बिजनेस स्टार्ट किया है। तो आपको मैं अपने बारे में थोड़ा बताऊं। जब हम छोटे थे, सात साल के थे, तो मेरे पेरेंट्स ने हम सब हम सब बच्चों को पटना से बाहर भेज दिया था पढ़ाई के लिए। स्कूलिंग के लिए तो हमारे फादर ने हम लोग सबको बाहर भेज दिया था और उन्होंने बोला तुम स्कूल में पढ़ो, उसके बाद कॉलेज करो, ग्रेजुएशन करो, मास्टर्स करो, पीएचडी करो, जितनी पढ़ाई जहाँ से करनी है करो, लेकिन एक शर्त है, जो कॉलेज, जो ग्रेजुएशन, बैचलर्स डिग्री तुम्हें तीन साल करनी है, वो हम सबको जितने बच्चे थे पटना से ही करनी होगी। फिर हमने पूछा क्यों, जब आप हमें इतनी अच्छी स्कूल में बाहर भेज रहे हो, आप हमें वापस पटना क्यों पढ़ा रहे हो पढ़ने के लिए? लाइक।
तुम्हारा रूट ये है, this is where you belong, तुम्हारी हेरिटेज ये है, तुम पटना में रहोगे नहीं तो तुम जानोगे कैसे कि तुम हो कौन। And those three years were the foundation years of the person I am today. अगर वो तीन साल मैंने पटना में नहीं बिताए होते, थैंक्स टू माय फादर, आज मुझे मालूम है मैं कौन हूँ, मेरे रूट्स कितने डीप हैं, मेरी हेरिटेज क्या है, मेरी बैकग्राउंड क्या है, मेरी हिस्ट्री क्या है। एंड वहाँ से उसके बाद फिर हम आगे पढ़ाई के लिए दिल्ली आए, कुछ दिनों के लिए लंदन गए, हैदराबाद से पढ़ाई की और एडवर्टाइजिंग में काम किया, इंग्लिश ट्रेनिंग करते हैं, आज हम कॉर्पोरेट ट्रेनर एक हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स पढ़ाते हैं, रिपोर्ट राइटिंग पढ़ाते हैं, बड़ी बड़ी कंपनियों में डायरेक्टर्स को पढ़ाते हैं। लेकिन uh, कुछ चीज़ें इस दौरान हमेशा मुझे पिंच करती रही और एक टर्निंग पॉइंट था मेरे लाइफ में जब मैंने एक्चुअली समझा कि बिहारी वर्ड और ये बिहारी टर्म कितना बड़ा टैग और एक तरह से बोझ है बहुत लोगों के लिए। जिस हिसाब से बिहारी वर्ड यूज किया जाता है, मतलब बिहारी मतलब लेबर, बिहारी मतलब रिक्शा चलाने वाला, बिहारी मतलब बोझ उठाने वाला, अनपढ़, गंवार, गरीब, जिसको तहजीब नहीं है, तमीज़ नहीं है, तो गाली भी दी जाती है उसी हिसाब से और काम भी कराया जाता है उसी हिसाब से। मुझे याद है एक इंसिडेंट, जब हमारे एक रिलेटिव आईएएस ऑफिसर हैं, उनके घर में कुछ काम चल रहा था और कॉन्ट्रैक्टर ने बोला इस काम को करने में तो सर दस बिहारी लगेंगे। तो उन्होंने तपाक से जवाब दिया, एक बिहारी तो मैं हूँ, बाकी नौ तुम ले आओ। कितने लेबल्स लगाए हुए हैं कि अगर आप बिहार से हो तो आपको अनएजुकेटेड होना ज़रूरी है, आप बिहार से हो तो आपको गरीब होना ज़रूरी है, आप अच्छे से बात नहीं कर सकते हो, आपके में तहजीब तमीज़ नहीं हो सकती है, आप कायदे नहीं जान सकते हो। तो जब हम वापस बिहार आए 2019 में, जैसे मैंने आपको पहले बताया, आर्ट कलेक्शन में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर का बहुत बड़ा आर्ट कलेक्शन था जिसे देखने दुनिया भर से लोग आते थे। यहाँ तक कि प्राइम मिनिस्टर्स जवाहरलाल नेहरू दो बार आ चुके हैं, बहुत लोग आते थे देखने के लिए, अभी भी आते हैं। तो एक तरह से आर्ट हमारे जहन में बसा हुआ है, तो वो एक है। और फिर मेरी मदर जो मधुबनी आर्टिस्ट को और भागलपुरी सिल्क को हमेशा से प्रमोट करती आई हैं, आज तीस साल से वो ये काम कर रही हैं उन लोगों को हेल्प करने के लिए। तो मैंने अपने फादर के साइड से आर्ट लिया, अपने मदर के मदर के साइड से टेक्सटाइल लिया और दोनों को कंबाइन करके आज मैंने एक कंपनी बनाई है जिसका नाम है Bihart, जो बिहार की आर्ट को प्रमोट करता है। ये आइडिया मुझे तब आया जब हमारे घर में, हमारे म्यूजियम में एक हम जब लोगों को दिखाते थे तो हम जब बस सुनते थे अपने बड़ों से, हम वैसे ही दिखाते थे कि ये देखिए ये लुई फिफ्टींथ का पलंग है, ये देखिए ये बीरबल की थाली है, ये देखिए टीपू सुल्तान की पालकी है, अकबर का स्वॉर्ड है, ये ड्रेसडन का चाइना है। बाकी चीज़ें समझ में आती थी, बट ये ड्रेसडन चाइना क्या होता है मुझे कभी समझ में नहीं आता था, बट वो मेरा फेवरेट पीसेस था ड्रेसडन चाइना। तो जब हम बाहर घूमने गए, जर्मनी गए, तो मैंने मैप में देखा एक वर्ड ड्रेसडन, उस दिन मुझे समझ में आया ड्रेसडन एक जगह का नाम है। और ऑटोमेटिकली जस्ट बिकॉज ये वर्ड मैंने शुरू से बचपन से सुना था और मुझे वो प्लेट्स बहुत पसंद थे ड्रेसडन के, मुझे वो जगह जाना था, मुझे देखना था, बिकॉज ऑलरेडी मेरे माइंड में एक पिक्चर बनी हुई थी कि जिस जगह जिस जगह की चीज़ इतनी सुंदर हो सकती है वो जगह तो सुंदर होगी ही होगी, और एक कनेक्शन बना हुआ था उस जगह के साथ, जबकि मुझे पता भी नहीं था वो एक जगह है। सो, उसी फीलिंग को मैंने उठाया और मैंने Bihart बनाया, और उसमें बिहार की जो कलाएं हैं अभी लुप्त भी हो रही हैं और ऐसी वीव्स हैं जो शायद लोग जानते नहीं होंगे, जैसे झरना वीव, चिंगारी वीव, जिसको हम रिवाइव कर रहे हैं और हम इतने सुंदर चीज़ें बना रहे हैं कि जब लोग हमसे कुछ भी Bihart का खरीदें और उन्हें वो सुंदर लगे तो Bihart में बिहार बसा हुआ है ऑलरेडी। तो जब वो उसको पहने और उसको सराहें तो हमेशा बिहार के बारे में कम से कम एक छोटी सी, भले ही even a little step, a little drop, एक अच्छी इमेज बनेगी। Bihart मैंने स्टार्ट किया 2019, 2020 में, 2020 में एंड फरवरी में स्टार्ट किया। अनफॉर्चुनेटली 2020 मार्च में लॉकडाउन हो गया, तो जितना कुछ सोचा हुआ था, जितने पैसे खर्च किए थे, सारा कुछ पे एक लॉक लग गया लॉकडाउन के साथ। सो, डेढ़ साल दो साल बहुत मुश्किल हुई इसको चलाने में। हमने वीवर्स को काम दिया हुआ था, आर्टिजन्स को सिखा रहे थे, लेकिन बेचने में दिक्कत हो रही थी, बनवाने में दिक्कत हो रही थी। किसी तरह मेरे फादर की हेल्प से मैंने 2023 में पिछले साल इसको फिर रिवाइव किया, नई चीज़ें बनाई, दस लेडीज़ को जोड़ के उनको फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट दिया। हमारे आ, कम से कम 18 लोग हैं जो हमारे साथ फुल टाइम जुड़े हुए हैं और इसके अलावा दो विलेजेस हैं, एक आरा में है, एक छपरा में है, जो हमारा सुजनी का काम करते हैं, मुजफ्फरपुर में हमारा काम करते हैं and Siwan and Bhagalpur and Bihar Sharif में हमारे वीवर्स हैं। So all over Bihar, Bihart के लोग काम कर रहे हैं। अब हमारी वेबसाइट लॉन्च हुई 2023 में अगस्त में, चार चार पाँच महीने हुए हैं and we are able to now generate a revenue of around two lakh rupees a month.
मंथ ऑन मंथ हम लोग बहुत अच्छा इम्प्रूव कर रहे हैं, लोग हमारी चीज़ों को पसंद कर रहे हैं और ऑल ओवर इंडिया से हमारे पास कस्टमर्स आ रहे हैं, हमारी चीज़ों को लाइक कर रहे हैं और बहुत सारे बिहारी केवल इसलिए हमसे कनेक्ट कर रहे हैं क्योंकि वो बहुत खुश हैं कि something like this is coming out of Bihar. एक एग्जाम्पल देते हैं हम आपको, चित्तौड़गढ़ से एक लेडी अनामिका, आई होप आप सुन रहे हो अनामिका जी, उन्होंने मुझे फ़ोन करके बोला कि वो बहुत खुश हैं कि आज बिहार से कुछ ऐसा है and she was almost in tears. उनके आंख में आई कुड हियर, सुनाई दे रहा था उनका खुशी over the phone, how happy she was. Similarly Pune से कोई फैक्ट्री चलाते हैं अपनी, पुणे में बहुत बड़ी फैक्ट्री है उनकी, उन्होंने मुझे फ़ोन करके बोला बेटा बहुत अच्छा काम कर रहे हो, कपड़ों में तो हम डील नहीं करते लेकिन कोई मदद चाहिए मैं आपके साथ हूँ। कैलिफोर्निया से एक लेडी है रीना जी, उन्होंने फ़ोन करके बोला कि कैलिफोर्निया में रह के हम आपके बारे में सुने हैं एंड हमें इतनी खुशी हो रही है कि हम जब पटना आएंगे हम आपसे मिलना चाहते हैं। तो जिस तरीके से केवल हम अपना परसेप्शन ही नहीं बना बदल रहे हैं बिहार का, हम अपने आप को, बिहार को बिहारियों से जो बाहर चले गए हैं किस तरह उन्हें वापस कनेक्ट कर रहे हैं और उनमें वो प्राइड वाली फील, गर्व वाली फील डालने की कोशिश कर रहे हैं एंड लिटिल बाय लिटिल हम लोग उस चीज़ को अचीव कर रहे हैं। सो so, जब हम वापस बिहार आए, हमारी ट्रेनिंग चल रही थी, आई I mean mean, हम ट्रेनिंग देते हैं बड़े कॉर्पोरेट में, डायरेक्टर्स को पढ़ाते हैं, वो चल रही थी, तो उसमें ज़्यादा मेरा समय नहीं व्यतीत होता था। साथ ही साथ मैंने देखा कि मेरी मम्मी जो मधुबनी का काम करती हैं और वीवर्स से भागलपुरी सिल्क का काम कराती हैं, वो वीवर्स अपनी गठरी लेके मम्मा के पास आते थे और अपने साड़ियाँ दिखाते थे। एक साड़ी बनाने में उन्हें तीन या चार दिन लगता था और वो मात्र 800 या 900 रुपए के प्रॉफिट में, अगर वो साड़ी उनको तीन हज़ार की पड़ी है तो मैक्सिमम साढ़े तीन या चार हज़ार रुपए में वो उसको बेचते थे। दैट मीन्स वो चार दिन की पूरी मेहनत और एक साड़ी बनाने में पूरी फैमिली लगती है, तो वो चार दिन की मेहनत के लिए वो मात्र पाँच सौ रुपये कमाते थे जो पूरी फैमिली लग के बनाती थी। तो इन वीवर्स से मेरी मुलाकात इस तरीके से हुई। पावर लूम में एक दिन में चार साड़ियाँ बनती है, हैंडलूम में चार साड़ी में एक दिन। धीरे धीरे ये पूरा हाथ का काम जो बिहार से ओरिजिनेट हुआ है लुप्त हो रहा है। तो बिकॉज ये कलाएं जो सुजनी है जिसे कोई नहीं जानता, मधुबनी आज हम लोग सब जानते हैं, बट सुजनी क्या है कोई नहीं जानता, जिससे काथा निकला है। झरना क्या है कोई नहीं जानता, जिससे इकत निकला है। हम वापस पटना आए, बहुत सुनते थे लोगों से पटना में बिजनेस नहीं हो सकता, पटना में काम क्या करोगे, पटना में रह के करोगे क्या।
कितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं यहाँ पे, कितने अच्छे लोग हैं और उनकी सीखने की तलब, उन्हें काम करने की तलब। यहाँ पे काम करने का तरीका अलग है। यहाँ पे लोग काम के लिए काम नहीं करते हैं, वो आपको अपना के, अपना बना के काम करते हैं। मुझे कभी ये फील नहीं होता कि वो हम दो, हमारी ये फैमिली नहीं है। मेरी एक फैमिली काम वाली है और एक फैमिली घर वाली है और कभी कभी दोनों ओवरलैप हो जाती है। सो, जब मैंने अपने ई कॉमर्स ब्रांड स्टार्ट किया बिहार में, ऑफ कोर्स बहुत चैलेंजेस आए। पटना में प्रोफेशनल्स अवेलेबल उतने नहीं हैं, बिकॉज ये नहीं कि हमारे पास वो काबिलियत नहीं है, बट वो पटना के बाहर चले गए हैं। कोई भी बिहार में अवेलेबल ही नहीं है। अगर मुझे अच्छी एडिटर की ज़रूरत हो, अच्छे मॉडल्स की ज़रूरत हो, कॉपी राइटिंग की ज़रूरत हो, मुझे हर चीज़ के लिए ढूंढने के लिए पटना से बाहर देखना पड़ता है, जो एक small business के लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाता है कि not being able to find छोटे छोटे प्रोफेशनल्स अगर आपको अपने सिटी में नहीं मिल पाते हैं। बट उसकी अच्छी बात यह है कि अगर हम बाहर में किसी से कनेक्ट करते हैं, unbelievably so 80% of the people जो मुझे बाहर मिल रहे हैं वो बिहार के हैं। तो मेरी मार्केटिंग एजेंसी दिल्ली में है, लेकिन उनके जो लोग हैं वो बिहार के। मेरे फोटोग्राफी स्टूडियो बॉम्बे में है, लेकिन वहाँ के जो फोटोग्राफर है वो बिहार के हैं। तो हो सकता है ये चैलेंज है मेरे को, बट बिहारी होने का फ़ायदा ये है कि हमारे लोग हर जगह हैं और इतने फैले हुए हैं कि अब शायद पूरा इंडिया एक बिहार है। एंड इन दी एंड अंत में आपसे यही कहना चाहेंगे कि uh, खुल के कहिए, बहुत गर्व से कहिए कि हम बिहारी हैं।
इसने इसने ढेर सारा inspiring story एक से एक बढ़ के बिहारी के एकरा पर देखेला मिलतो, जेकर नाम है जोश Talks Bihar. तो जोश टॉक बिहार के भाई बढ़िया से सब्सक्राइब वब्सक्राइब कर ले हूँ, घंटा उंटा दबा दे हूँ कि नोटिफिकेशन आते रहे। अरे जब मन होले उदास तो खोल लेल की जोश टॉक बिहार, ओकर बाद देखल के मन के तरोताजा कैल के, एकदम मोटिवेशन लेल के काम शुरू कैल के, सफलता कैसे नहीं मिलते, एकदम मिलते, झंडा गाड़ देबो।